इस इस महेंदरा न्यू स्कॉर्पियो न्यू जन्रेशन के सकते है और लोक जैसी न्यू लोक दिखता है सेम टू सेम वही है सिर्फ लोगो चेंज हुआ है अगे से ऐसी दिखती है प्राइस के बारे में बात करें तो प्राइस सुरती 30 लेक टो टॉप मोडल की मत है 18 लेक रुपीस दो वेरियन्स आते है एस और एस 11 पाई कलर ओप्षन मिलते है डीशल एंजिन मिलता है मैन्यूल ट्रांस्मिशन के सब सिल्वर फिनिशिंग के लाइन के साथ फ्रांट ग्रिल मिलता है और न्यू लोगो बोनेट पे डिजाइन बोनेट स्कूप है कि एड्लाइट के बार यह बात करें तो आइड्लाइट आपको आई बीम और लोग बीम के साथ मिलती है इंडिकेटर डियारेल नीचे की साइड फॉग लेंड तो थाउसन टू में मैंन रन है स्कॉर्पियोल को लॉंच किया था आइड्लाइड में आपको इंडिकेटर आएक बात करें दो वेल साइड आपको 17 इच का मिलता है अलोब वील मिलते है ए फ्रेंट और रियर में प्रेंट में डिस ब्रेक और रियर में ड्रम ब्रेक्स मिलती है स्कॉर्पियों के गराउंड क्लिरेंस की बात करें तो इंडिकेटर साइड में इलेक्ट्रिकल एग्जेस्टेबल साइड व्यू मिलते है दोर हैंडल स्कॉर्पियों की बेजिंग फूद ट्रस साइड लूक ऐसा दिखता है फ्यूल टैंक 60 लिटर की फ्यूल केपेसिटी मिलते है लूक ऐसा दिखता है स्कॉर्पियों क्लासिक की बेजिंग स्कॉर्पियों की बेजिंग निचे की साइड आपको माइक्रो हाइप्रीड की बेजिंग लूम इंडिकेटर्स और यूस लाइट के साथ लूम इंडिकेटर्स और यूस लाइट के साथ आई माउस टॉप लेम वाइपर डीफोगर न्यू लोगो निचे की साइड आपको दो पार्किंग सेंसर मिलता है स्टीलरी में आपको स्पेर विल मिलता है 17 इंच का चलिए हरी यह दोर बोल के देखते हैं दोर पी आपको दोर हैंडल दो स्पीकर हैंडल एक सी दिखती है रियर शीट दो सीट मिलती है बीचे की साइड आपको हैंडल रिदिंग लाइट इसे दिखती है रियर डोर चलिए रियर पेसेंटर साइड डोर को देखते हैं पीचे का डोर यह साइड दिखता है इसमें बोल फीनिसिंग पार विंडो के कंट्रोल डोर हैंडल तुड़ी स्पेस बोडर ओडर ऐसे दिखती है शीट्स एक्टेबल हैटरस के साथ बीचे में आप कामरास डोर हैंडल चलिए अंदर देखते हैं पीचे की साइड शीट के पीचे पोकेट्स निकी की साइड दो एस इवेंट्स थोड़ी स्पेस ड्यूल करर में फ्रंट डेस्टबल मिलता है चलिए प्यास एंदर साइड डॉर कुलके देखते हैं दोर हैंडल साइड विव मीरर पेसेंजर साइड दोर एसा जिकता है और फिनिशिंग दोर हैंडल पार विंडो के कंट्रोल्स तोड़ी स्पेस पीकर यह एक्जिस्टेबल सीट मिलता है फ्रंट इसाइड आपको इस इवेंज नीचे आपको लाइट के कंट्रोल वर्यम के कंट्रोल मिलता है नीचे के साइड बॉनेट और पेडल्स बॉनेट कोलने का लिवर आप यह स्टेरिंग तिल्ट एक्जिस्टेबल एक्जिस्मेंट के साइड वाइपर के कंट्रोल्स साइल अरे डिडिकेर के कंट्रोल्स निव लोगो कुरस अन्रोल्स कंट्रोल्स के कंट्रोल वा इनिस्टेमें घिनक्रोल्स इंट्वर्टेंट्मेंट स्क्रीन, नाइन नीच की स्क्रीन मिलती है, AC के केंट्रोल्स, नीचे की स्याट, एंजिन स्टाइश टॉप बटन, 12 वल्ट का सोकेट, युस्बी पॉर्ट और नीचे थोड़ी स्पेस मिलती है, 6-Speed Manual Transmission, वेस्वेंट, बुर्ट फिनिशिंग के साथ, नेन ब्रेक, ग्लास होड़ी, एस्टाइब बॉक्स, एस्टाइब बॉक्स, अन्दर थुड़ी स्पेस, AC वेंट, स्कॉर्पयो के बैजिंग, फ्रंट पेसिंग, इस्टाइब के साथ बिलती है, बिलती है, बिलती है, रिदिंग लाइट, सन्वाइजर, मीरर के साथ, स्टाइब, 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 ड्राइबर साइट सन्वाइजर, देस्बर की फिनिस, ब्लैक कलर में, सीट बेल्ट, अम्रस! नाइन इच की आपको इंफर्टेनमेंट स्क्रीन मिलती है, इसमें आपको एंड्रोड डॉटो, एपल कार प्रे, जैसे कई सारे फिचर्स मिलती है, रेडियो, ब्लुतूथ, वोइस कमांड, नेविगेशन, जैसे कई सारे फिचर्स मिलती है, इंस्टुमेंट क्लส्टर, इंस्टुमेंट क्लस्टर, इसमें आपको स्पीडो मिटर, टैको मिलती है, एवरेज स्पीड, व्यूल लेवल, लो फिउल वड्निंग, डेर इंडिकेटर, जैसे कई सारे एंडिकेट दीखा देदा है, इसमें, चलिए एंजिन देखते हैं इसमें आपको 2.2 लीटर का डीजल एंजिन मिलता है यह आपको 2184 cc का 4 सिलेंडर इन लाइन एंजिन मिलता है मेक्स पार आपको 130 bhp और मेक्स टॉर्क आपको 300 nm निकालके देता है इसे दिखते हैं आगे से हाइट के बारे में बात करें दो हाइट आपको 1.9 मीटर की वेर्थ आपको 1.8 मीटर की और लेंद आपको 4.4 मीटर की मिलता है उपर की साइड आपको रूफ रेल्स और एंटीना मिलता है ग्राउंड क्लिरंस आपको 209 mm की मिलता है स्कॉर्पियो का टनिंग रेडियस है 5.4 मीटर का